नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं priya आपके साथ। congress नेता राहुल गांधी आज यानी 16 अप्रैल को कर्नाटक के कोलार में एक रैली करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राहुल की यह रैली उसी जगह पर है जहां उन्होंने 2019 में मोदी सरनेम को लेकर बयान दिया था। उन्होंने कहा था, सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है। इस मामले में सूरत की एक कोर्ट ने 23 मार्च को राहुल को 2 साल कैद की सजा सुनाई थी, जिसके बाद उसकी सांसदी रद्द कर दी गई। पार्टी के सूत्रों ने बताया कि राहुल गांधी रविवार सुबह बेंगलुरु पहुंचेंगे। यहां से वो कोलार जाएंगे। कोलार में कांग्रेस नेता पार्टी की ओर से आयोजित जय भारत रैली को संबोधित करेंगे। इसके बाद शाम को वे हाल ही में बने इंदिरा गांधी भवन का उद्घाटन करेंगे। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के लिए 10 मई को वोटिंग होनी है। इससे पहले राहुल की रैली काफी अहम मानी जा रही है। पार्टी नेताओं का कहना है कि पहले राहुल गांधी की रैली 5 अप्रैल को होनी थी, जिसे बाद में 9 अप्रैल और फिर 16 अप्रैल तक स्थगित कर दिया गया था। उन्होंने बताया कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव की तैयारी और उम्मीदवार चुनने की प्रक्रिया की वजह से रैली स्थगित करनी पड़ी। बता दें कि सूरत की कोर्ट ने 23 मार्च को राहुल को 2 साल कैद की सजा सुनाई थी। हालांकि 27 मिनट बाद ही उन्हें जमानत मिल गई। उन्होंने 2019 में कर्नाटक की सभा में मोदी सरनेम को लेकर बयान दिया था। इसके बाद गुजरात के भाजपा विधायक पूर्णेश मोदी ने राहुल के खिलाफ मानहानि का केस किया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।